अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, welcome to the show BAAT KAROBAR KI। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स के हवाले से बात करें तो आज के दिन हम कह सकते हैं कि रेंज बाउंड सिचुएशन देखी जा रही है। इकोनॉमिक नंबर्स के हवाले से न्यूज़ है जिसमें देखा यह जा रहा है कि डॉलर जो है वो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगेन रुपी की डिप्रिसिएशन या फिर हम कह सकते हैं कि जो एक बैलेंस दिखाई दे रहा था कुछ अरसे से, तीन चार दिन से, और कल के दिन भी हम कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर जो पॉजिटिव सेंटिमेंट विटनेस किए गए, लेकिन आज जो है वो थोड़ी सी हम कह सकते हैं कि रेगुलेटरी ड्यूटी या फिर कुछ ऐसे पॉपुलर डिसीजन से हट के जो मेजर्स हैं उनका इम्पैक्ट ज़्यादा दिखाई दे रहा है, और अगर वो डिसीजंस लिए जाते हैं तो ही इकोनॉमिक की इकोनॉमिकली जो सूरत हाल है वो बेहतर होती दिखाई देगी। 41,000 का लेवल इंटैक्ट दिखाई देता है मार्केट के अंदर, और साथ साथ इकोनॉमिक नंबर्स भी अभी काफ़ी हद तक वेट एंड सी की पोजीशन में है। आईएमएफ डील या आईएमएफ ट्रांच के हवाले से गुड न्यूज़ है, बजट के बाद ये फैसला किया जा सकता है। तो ये तो हम बात करेंगे पूरे प्रोग्राम में चलते हुए। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। Let's have a look on daily highlights. आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 41,577.21 के लेवल पर, हायर साइड पे मार्केट गई 41,854.25, lower was 41,524.07 and finally closure 41,568.41 का, यानी कि 8.8 का decline. Completely range bound and flat note आज के दिन विटनेस किया गया। टर्नओवर में करंटली 157.43 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। कल के मुकाबले में हम कह सकते हैं डिक्लाइन देखा गया 28.88 मिलियन शेयर्स का। वैल्यू इज अगेन कल के मुकाबले में आज भी पैरेलल ही दिखाई दे रही है 4.22 बिलियन रुपीस। नेक्स्टली टीपीएलपी इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं वॉल्यूम लीडर्स में पॉजिटिविटी के साथ 0.27, 18.82 पे क्लोजर, 17.45 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। यूनिटी फूड सेकंड स्पॉट पे वन रुपी डिक्लाइन, 20.07 पे क्लोजर, 15.52 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। And lastly Pakistan refinery limited 0.41 का डिक्लाइन देखा गया, 17.05 पे क्लोजर रहा, 13.41 का कारोबार रहा। आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि कल के दिन जो वॉल्यूम लीडर्स दिखाई दे रहे थे, आज भी अगेन वही वॉल्यूम लीडर्स या वही पार्टिसिपेशन या वही डे ट्रेडर की पार्टिसिपेशन देखी जा रही है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं ऑब्वियसली इकोनॉमिक जो मैनेजर्स हैं या फिर जो इकोनॉमिक कंडीशन को विटनेस कर रहे हैं और उस हिसाब से मेजर्स और इनिशिएटिव्स लेने के लिए रेडी बैठे हैं, उनका ये कहना है कि आईएमएफ से जो बात हो रही है उसके अंदर ये कहा जा रहा है कि जो जो डिसीजंस हम लेंगे थोड़ा सा बोझ तो डलेगा पब्लिक के ऊपर, लेकिन हम वो उसे आहिस्ता यानी कि स्लोली जो है वो हम पब्लिक को पास ऑन करेंगे, एक साथ ही पास ऑन नहीं करेंगे, जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी तो सेट हो जाएगी लेकिन ये बर्डन हम नहीं देना चाहते। तो ये क्यों नहीं देना चाहते और क्या क्या इसके रिपरकशंस हो सकते हैं, ये आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ अगर स्लोली देते हैं तो इकोनॉमी कितने अरसे में ठीक हो पाएगी, ये भी सवाल है। Government are facing the daunting task, एक मुश्किल वक्त तो है, कह सकते हैं हम, एक टिपिकल टाइम है इकोनॉमिक कंडीशन के हवाले से। ऑब्वियसली जब आपके पास करंट अकाउंट डेफिसिट होता है, जब आपके पास बजट डेफिसिट होता है, जब आपके पास डॉलर स्ट्रांग होता है, तो ये तमाम चीज़ें मिलकर अलार्मिंग एक सिचुएशन क्रिएट करती हैं। इसको कैसे कंट्रोल किया जाए और पॉलिटिकल लीडरशिप जो है वो तमाम टफ मेजर्स लेने के लिए रेडी हैं, तो कौन कौन से मज़ीद टफ मेजर्स हैं जो आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं। Another one is budget relief for industry. Industry के लिए बजट रिलीफ क्या हो सकता है? इंडस्ट्री ऑब्वियसली एसएमईज की बात की जाए या लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की, दोनों ही जो हैं वो एक बैकबोन किसी भी कंट्री की दिखाई देती हैं और पाकिस्तान के अंदर ही कितना इंपॉर्टेंट है और बजट के अंदर क्या रिलीफ मिलेगा, आज हम डिस्कस करने वाले हैं। एक्सक्लूसिव पैनल हमारे साथ मौजूद हैं और ज्वाइन किया हमें दानिश खान साहब ने। आप फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं काटी के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम sir, welcome to the show. और हमारे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा बलोच साहब, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर भी हैं, कॉलमिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome to the show. और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है मलिक अरशद साहब ने, आप चेयरमैन हैं डब्ल्यू ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ के, मेंबर सीईसी यानी कि पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के, तो उनको भी खुशामदीद कहेंगे। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और दानिश साहब से पूछते हैं कि उनकी क्या राय है इकोनॉमिकली कंडीशन के हवाले से। दानिश साहब, आप देख रहे हैं चीज़ों को मैनेज होते हुए, गवर्नमेंट मेजर्स ले रही है, टॉपिक हमने डिफाइन किए हैं, लेकिन मैं वन बाय वन चीज़ों को जो है वो पूछती चलूँगी। सबसे पहले जो इकोनॉमिक मैनेजर्स देख रहे हैं चीज़ों को, 40 डेज़ और 45 डेज़ की ये गवर्नमेंट है जिसमें उनको टफ डिसीजंस भी लेना पड़ रहे हैं, चाहे वो पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले से हो, चाहे वो और दूसरे डिसीजन हो। एक सेंसिटिव या हम कैसे कह सकते हैं डूबता हुआ जहाज़ उन्हें मिला है और इस डूबते हुए जहाज़ को जो है वो चलाना भी है ना कि और उसको बल्कि घुमाना भी है पूरे समंदर में। प्लीज़ ज़रा इसके बारे में बताइए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Thank you Natasha. देखिए, ये पिछले 40-45 दिन से जो एक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, देखिए जहाँ पे जिस मुल्क में पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी होगी ना, उसका इफेक्ट, रिपल इफेक्ट सब पे आएगा वो।
हम्म। हम्म।
देखिए हमारे जो पिछले, because mostly आज की तारीख में देखें तो आपका जो जो कर्जा, बैरूनी कर्जा एक सौ सत्ताईस का कह रहे हैं, कुछ कहते हैं, कुछ एनालिस्ट कहते हैं वन ट्वेंटी सेवन बिलियन है, मैं कहता हूँ वन थर्टी वन बिलियन है, क्योंकि जब जब आपका रुपी जो है वो डॉलर के अगेंस्ट गिरता है तो आपके पैसे वहाँ पर बढ़ जाते हैं।
हम्म। ठीक है।
आईएमएफ, देखिए आईएमएफ एक इदारा है। अब आपका क्या पॉलिसी, आपके आईएमएफ की जो है ना साढ़े छः या सात बिलियन की जो है ना आपके साथ डील हुई है ना, छः बिलियन से तो हमारा मुल्क नहीं चल सकता। IMF is a door जो दूसरे डोर्स खोल देते हैं आपके ना, ठीक है, जैसे पेरिस क्लब हो गया, एडीबी हो गया, वर्ल्ड बैंक, जैसे आईएमएफ के साथ आपकी डील होगी तो दूसरे डोनर्स जो आपको पैसे देना शुरू करेंगे।
बिल्कुल
पाकिस्तान का जो खजाना जो है वो टेन बिलियन से नीचे आ चुका है।
आपका देखें कल तक जो है एक डॉलर एक हफ्ते एक हफ्ते से वो 201 202 से 197 पर आ चुका था चार पाँच रुपए, वो अचानक आज जो है एक दिन के दो दिन के झटके से 204 पर टच कर गया। इसकी रीज़न क्या है? Because LNG की पेमेंट करनी है उन्होंने। अभी आपकी पेमेंट है इस महीने जो है ना साढ़े पाँच सौ या छः सौ मिलियन डॉलर आपने पेमेंट एल की जो आपने जो बाइंग की थी उसकी पेमेंट करनी।
हम्म।
जब जब आपके पास पेमेंट के ऊपर आपका बोझ आता है तो आपका डॉलर रुपी जो है ना वो गिर जाता है ये, because you don't have dollar. अच्छा, अब इकोनॉमिक अभी स्टेबिलिटी नहीं है, मतलब इकोनॉमिक की कुछ पता नहीं है कि आप जो I am an exporter, I am an industrialist and exporter as well, we don't know कि हम आगे जो सौदा किस बात पे करेंगे, किस तरह से करेंगे ना।
हम्म।
आई I am F का इतना प्रेशर है। देखिए आप दुनिया से, दुनिया में पेट्रोल जो है पूरी दुनिया में महंगा हुआ, पाकिस्तान में नहीं है, पूरी दुनिया में महंगा है। Even in America it is seven point three zero dollar gallon, Saudi अरब में एक सौ तीस रुपये लीटर है।
hmm.
तो पाकिस्तान एक चीज़ महंगी खरीद के सस्ता कैसे दे सकता है? आपको जो मेजर्स देना ना दूसरों, आपको जो आपको लोगों को जो देना है, बेनिफिट्स देना है, वो बहुत सारे और तरीके हैं। आप उनको जैसे आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट कार्ड दिया हुआ है, एहसास कार्ड दिया हुआ है, आप यूटिलिटी स्टोर के उसमें आपकी जो पाँच छः चीज़ें खा, जो खाने की चीज़ें उसको सस्ता कर सकते हैं। मगर आप पेट्रोल महंगा खरीद के, इससे क्या हो गया, I am F ने सारे आपके काम रोक दिए। उससे क्या
सब्सिडीज दे दी ना सर, सब्सिडीज तो कंडीशन में थी ही नहीं ना कि we are not allowed that.
Yes, देखिए सब्सिडी तो आप आप पेट्रोल, आप आईएमएफ कहता है कि आप पेट्रोल महंगा करके सस्ता कैसे दे सकते हैं।
हम्म।
105 बिलियन का जो है आप पिछले दो महीने से लॉस कर रहे हो, तो आप छह महीने के अंदर ये 600 बिलियन हो जाएगा ना। ये एंड ऑफ द डे तो ये तो टैक्स पेयर देगा, ये आपने कर्जा लेके देना है।
बिल्कुल।
अभी देखिए थिंग is that कि अभी आप वेट कर रहे हैं बजट का। IMF is waiting for the budget.
hmm.
अब बजट में you never know what will happen. Petrol मैं समझता हूँ चौबीस पच्चीस चौबीस से पच्चीस रुपये और बढ़ने वाला है, एक दो दिन में शायद ये झटका आ जाए, क्योंकि आपने बजट से पहले आपने उनको देना है बिजली, आपको सात रुपये नब्बे पैसे आपने ओगरा ने बोल दिया है, मतलब कि आप ये बढ़ेगा, आपकी गैसेस प्राइस, सॉरी नेपरा ने, ओगरा ने आपके गैसेस फोर्टी फाइव परसेंट दे दिया। ये बजट से पहले ही आपको अनाउंस करना पड़ेगा। आप I M F is waiting for the budget, budget जैसे ही आएगा फिर आपके आप आप I am F दोबारा बैठेगा आपके साथ और आपको पैसे देगा। ये अभी देखिए ये June is a very tough, बहुत टफ मानता है ना ये। आज 203, 204 से 203 पे आ गया है, मतलब we know, we don't know कि मतलब अभी क्या, मतलब आपको पता है आपको वहाँ पे आज न्यूज़ आई है ब्रिटिश एयरलाइन के जो जहाज़ जो है इस्लामाबाद में सब ग्राउंड हो गए because उनका पेट्रोल नहीं है। आपकी कोई एलसी जो है, जो जो कंपनीज है बाहर की जो ना, जो आपको ऑयल देगी, they are not accepting, वो कहते हैं हंड्रेड परसेंट कैश मार्जिन होगा तो हम आपको एलसी देंगे। तो ये तो हालत हो गई है। अब इसमें क्या गवर्नमेंट, इनके पास they don't have money, आपको पता है दस बिलियन जो पड़े हुए ये भी तीन बिलियन चाइना के होंगे, तीन बिलियन सऊदी के होंगे, हमारे पास तो पैसा नहीं है। आपको मुल्क चलाने के लिए you have to have dollars. आपके जो आपका जो टारगेट है three point one thirty one billion का तो आपका एक्सपोर्ट के टारगेट्स हैं। अगर आप आपने उसको मिलाया कि सर्विसेज को तो thirty six thirty seven billion होगा। आपका foreign remittance thirty one thirty two billion है, तो ये हो जाएगा। इसमें आपका करंट डेफिसिट तो अभी भी आप चौदह बारह से चौदह बिलियन है, और आपका trade deficit is forty four billion है ना। तो ये देखिए इसी सारे इफेक्ट है ये। I think government has to take a tough decision. बहुत परेशानी होगी, महंगाई बहुत बढ़ जाएगी, आपका इन्फ्लेशन आपको थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव पे हो गया, आपका चौदह परसेंट आपका काइबोर हो गया है, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं कि आपकी मतलब एंड ऑफ the day ये आपके बिजनेस को अफेक्ट करेंगी, आपके प्रोडक्ट्स महंगे हो जाएंगे।
हम्म।
जब आपके प्रोडक्ट्स महंगे हो जाएंगे, देखिए देखिए I am an exporter of leather garments and leather products, you know. अब जब आपकी यूटिलिटी, आपकी बिजली महंगी है, आपकी गैस महंगी है, आपकी हर चीज़ महंगी हो जाएगी, तो आप अपने प्रोडक्ट के कॉस्ट में डालेंगे ना, I am going to compete.
Right, point taken. Mustafa साहब, प्लीज़ आप डिस्कशन को मज़ीद एलैबोरेट करें और ये बताइए कि गवर्नमेंट के लिए टफ मेजर्स ऑब्वियसली रिक्वायर्ड भी हैं पाकिस्तान के लिए और लेना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये टाइम ऐसा चल रहा है कि अगर टफ मेजर्स नहीं लिए गए तो आने वाले दिनों में इसके मज़ीद जो है वो नेगेटिव नताइज जो हमारे सामने आएंगे। दानिश साहब ने कहा है कि हम बहुत बुरे हालात में हैं, हमारे पास जो है वो चीज़ें नहीं हैं, हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व्स नहीं हैं, हमारे पास जो है वो ट्रेड नहीं है। तो आप क्या समझते हैं कि इतने अरसे में बीइंग अ कोलिशन गवर्नमेंट ये काफ़ी टफ टाइम नहीं होगा कि इस चीज़ों को, इस गिरते हुए you know economy के पूरे एक एम्पायर को, क्या कहेंगे हम इसको, पूरे एक जहाज़ को जो है वो संभालना है? और ये भी बताइए कि ये अगर ऐसे डिसीजंस लिए जाएंगे तो एक कोलिशन गवर्नमेंट जो कि आई है इस मैंडेट के साथ को वो संभालेगी, तो इतने टफ डिसीजंस लेंगे तो क्या अवाम समझ पाएगी?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें नताशा, this is a very extraordinary situation जिस पे हम सब uh, इसमें जो है ना स्टेक होल्डर्स हैं और ये सारी चीज़ें हमें ज़ाहिर है इनकी इंफॉर्मेशन थी एंड we knew कि ये सारी चीज़ें हमें फेस करनी पड़ेंगी, चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे, लेकिन we took a very brave step.
हम्म हम्म
The unity government is has you know they have kept their you know credibility on stake. हमें एक साल हम वेट कर लेते हैं, हम अगले इलेक्शंस का वेट करके आराम से आ सकते थे, एक फ्रेश मैंडेट लेके आ सकते थे, बट we knew कि सिचुएशन बहुत ख़राब होती जा रही है economically.
हम्म
We are cutting ties with our allies, like previous allies, like आप एक वेस्ट के साथ, आप यूरोपियन यूनियन के साथ, यूएस के साथ अपने ताल्लुकात, जो एक पॉलिटिकल रिफ्ट आ रही थी, that was not something which we can afford, you know.
हम्म
So आप देखें जिस तरह फॉरेन मिनिस्टर बिलावल साहब यूएस में गए और फिर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में गए, जहां उन्होंने सिर्फ एक ही बात की, उन्होंने कहा we want trade not aid. हम ट्रेड पे बिलीव करते हैं।
ऑब्वियसली हम्म
जैसे दानिश साहब भी कह रहे थे कि ट्रेड डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, तो ट्रेड डेफिसिट कम तभी होगा जब हम उन ममालिक के साथ ताल्लुकात बहाल करेंगे, उनको हम लेटर्स दिखा के you know political एक गिमिक करके हम उनको अपने से दूर नहीं कर सकते। We can not afford that. हम एक तरफ आईएमएफ से लोन ले रहे हैं, फिर हम जो आईएमएफ कंट्रोल करता है उसी मुल्क से हम बैठ के you know we can not afford that. So point is, और बाकी चीज़ें हैं जैसे कि रशियन के साथ जो एक वो मुआहिदा एक हुआ था सो कॉल्ड, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि पेट्रोल सस्ता लिया जाएगा, और कहाँ है वो, कुछ भी नहीं हुआ।
नहीं नहीं हुआ था, नहीं nothing.
There is there is no nothing in black and white. So point is, हम तो वो ढूंढ रहे हैं कि वो हमें मिल जाए कोई दस्तावेज। तो कहने का मकसद है कि there are lot of things. और दूसरी बात ये कि हमारा एक बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो मैंने भी, it was shocking for me, कि हमारे मुल्क में 40% हमारी जीडीपी का जो पोर्शन है it's like shadow economy पे चल रहा है। ये स्मगलिंग वगैरह ये चीज़ हमें रोकनी पड़ेगी। ये एक लॉन्ग टर्म मेजर है। This is this is this is not something which will happen in one month or two month, it will take years and we have to make long term policies.
Documented economy चाहिए। hmm
So we are working on that और इंशाल्लाह इसका इफेक्ट आपको आहिस्ते आहिस्ते नज़र आएगा। ऑब्वियसली डे टू डे में आपको फाइनेंशियल चेंजेस जो है वो उस तरह नज़र नहीं आएंगे प्रोडक्टिवली, लेकिन आप इसको अगर लॉन्ग टर्म वाइज देखेंगे तो ऑब्वियसली हमें मुश्किल फैसले लेने पड़ रहे हैं, हमें लोगों को कायल करना पड़ रहा है, लेकिन साथ साथ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत हम लोग सब्सिडी भी दे रहे हैं, जिसके ज़रिए हम उन टारगेटेड लोगों को जो ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं उनको हम जो है वो मंथली सब्सिडी प्रोवाइड करेंगे। वो मोबाइल से मेरे ख्याल में आज शाजिया मरी साहिबा ने इंट्रोड्यूस भी कर लिया, सेवन एट सिक्स लिख के आप सेवन एट सिक्स पे आप जो है वो अपना एन आई सी नंबर सेंड करेंगे तो आप उसमें इनरोल हो जाएंगे। So this is something we are working on it and we can not leave that, क्योंकि हमें देखिए यूनिटी गवर्नमेंट का पॉइंट ये था कि हम हैं तो मतलब ज़ाहिर है मुल्क को चलाने के लिए हमें स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि अगर इकोनॉमी ही बैठ जाएगी तो क्या सियासत कहाँ रहेगी आपकी? आप बताएं ना, सियासत तो चलती रहती है, आपकी मुल्क की मईशत
है तो हम हैं ना, तो मुल्क के सबसे पहले मुल्क जो है वो सब ख्याल रखना है उसका। जी हमारे साथ अभी हमें ज्वाइन किया है मलिक अरशद साहब ने, उनको खुशामदीद कहते हैं। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम, welcome to the show. Sir ये बताइए कि आपने गुफ्तगू सुनी है, दानिश साहब भी हैं हमारे साथ, मुस्तफ़ा साहब भी हैं, उनका ये कहना है कि इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो काफ़ी फ्रेजाइल दिखाई देती है, इकोनॉमिकली हम काफ़ी सेंसिटिव मोड पे खड़े हैं, इकोनॉमिक इमरजेंसी भी डिक्लेयर करने की कोशिश की जा रही है। अभी कुछ देर कबल मिफ्ताह इस्माइल साहब जो है वो एक तकरीब में एड्रेस कर रहे थे, उनका भी ये कहना था कि ये कुछ टफ मेजर्स हैं जो कि लिए जा रहे हैं और मज़ीद लिए जाएंगे, इसके बाद कुछ अच्छे नताइज आ सकते हैं। तो क्या एक्सपेक्टेशन है सर बजट से?
जो इस वक्त मुल्क में इकनॉमिकल सिचुएशन प्रीवेल कर रही है, उस सिनेरियो में जैसे मेरे ये दोनों दोस्त बात कर रहे हैं कि इस सिनेरियो में हमें दो किस्म की अप्रोचेस की ज़रूरत है, एक शॉर्ट टर्म है, एक लॉन्ग टर्म है। जैसे उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान पहला हमारा जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो है पाकिस्तान को बचाना, पाकिस्तान की इकानमी बचेगी तो पाकिस्तान बचेगा। तो पाकिस्तान की इकानमी को बचाने के लिए हमें जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है उसको कम करना पड़ेगा, और ट्रेड डेफिसिट जो है वो कम होगा जब हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी और इंपोर्ट जो है वो कम हम कर पाएंगे। और पूरी दुनिया में इंटरनेशनली हम देखें अगर, तो इन दोनों चीज़ों को करने के लिए जैसे इंडिया ने किया है, चाइना ने किया है कि उन्होंने अपने इंपोर्ट अल्टरनेटिव्स डेवलप किए और अपनी एक्सपोर्ट्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करके अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाया।
right.
तो मैं समझता हूँ जो इस वक्त की गवर्नमेंट है, ये जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो इकदाम ले रहे हैं वो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी तो मुल्क बचेगा, अगर कोई इंडस्ट्री को नहीं बचाएगा तो मैं I can guarantee कि इकानमी को नहीं बचाया जा सकता। इकानमी को बचाने के लिए इंडस्ट्रियलाइजेशन ज़रूरी है और इंडस्ट्री को बचाने के लिए एक मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो सक्सेसफुल बिजनेसमैन है ऑफ the Pakistan, उनकी एक इकोनॉमिक रिफॉर्म्स कमेटी जो है वो बनाई जाए और इमीडिएटली उसके इमीडिएट सारी मीटिंग्स की जाए, उसके ऊपर आके जैसे डॉलर रेट बढ़ रहा है, बाकी जो इन्फ्लेशन का रेट जो है वो डबल डिजिट में चला गया है, इन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हमें जो है बहुत ही अच्छे और समझदार लोगों का एक पैनल और एक एक्सपर्ट कमेटी जो है उसको बैठा के इस पे हमें चीज़ों को पूरे पाकिस्तान को बचाने के लिए हमें इस बात से निकलना पड़ेगा जो हम पॉलिटिकल स्टांस लेके एक दूसरे के ख़िलाफ़ इनटॉलरेंस डेवलप कर दी है पूरी के पूरे मुल्क में और नेगेटिविटी की तरफ हम जा रहे हैं एज ए कौम, हमें पॉजिटिव सोचना पड़ेगा।
हम्म। की बात आपने की है तो यहाँ पर हम बात बताते चलें कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी तो नजर आता ही है ना सर, तमाम पार्टीज एक ही पेज पे दिखाई देती हैं अगर सिर्फ एक पार्टी को छोड़ के बात की जाए तो, is that right?
लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जैसे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने ग्रैंड डायलॉग की बात की है, तो that is the only solution. सब लोग जो हैं एज ए नेशन हम इस बात से निकलें कि जो एक पॉलिटिकल कोई भी स्टंट चलता है वो गवर्नमेंट के खिलाफ चलता है। इस वक्त हमें जो है नेगेटिविटी से निकल के, पर्सनल बारगेन से निकल के एक इंडिपेंडेंट बारगेन के ऊपर पाकिस्तान की, पाकिस्तान पहले, पाकिस्तान बचाओ वाले उस पर आना पड़ेगा। और ये जो सिचुएशन पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है, हमारे अदारों को निशाना बनाया जा रहा है, इससे निकल के सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की बात करनी पड़ेगी।
Right. हम्म।
और जो पहली हुकूमत ने इंडस्ट्री को करने के लिए जो इकदामात उनके गलत हैं, अभी इस हुकूमत जो करेक्शन की तरफ जा रही है, मैं समझता हूँ मिफ्ताह मिफ्ताह इस्माइल साहब जो है बहुत अच्छे इकदाम ले रहे हैं फाइनेंशियली, और ये लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए ज़रूरी भी है।
हम्म।
अगर हम ऐसे टफ डिसीजंस इस वक्त नहीं लेंगे तो पाकिस्तान को बचाना मुश्किल हो जाएगा।
Right. Malik साहब पॉइंट टेकन, मलिक साहब Point taken.
Everybody must know.
Please मुझे ये बताइए कि बजट से क्या एक्सपेक्टेशन है, बजट में कोई रिलीफ दिए जाने का इम्कानात हैं? क्योंकि ऑलरेडी पॉलिसी रेट काफ़ी हाई पे दिखाई देता है, यानी कि डबल डिजिट ऑलरेडी हो चुका है in the history, first time हम कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है। आने वाले दिनों में भी ये एक्सपेक्टेशन है कि मजीद जो है वो पॉलिसी रेट बढ़ाया जाएगा। तो मेरा सवाल ये है कि क्या समझ रहे हैं आप कि कौन सा रिलीफ दिया जाएगा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन को ही बढ़ाना है जब, तो कौन सा रिलीफ आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं?
मैम इसमें बड़ी सादी सी बात है, सारे समझदार लोग इस वक्त जिन्हों के हाथ में बागडोर आ गई है, इस वक्त इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए सबसे पहले जो हमारे इनपुट्स हैं जो एक्सपोर्ट के लिए ज़रूरी है, जो एक्सपोर्ट your industry है, right now I am representing Pakistan Pharmaceutical Manufacturing Association, तो हमारी फार्मा इंडस्ट्री की अगर मैं एग्जांपल दूं तो जो इंडिया है और पाकिस्तान है, इंडिया इस वक्त उनकी जो इस साल की एक्सपोर्ट है वो 22 बिलियन डॉलर है और हमारी 225 मिलियन डॉलर है। जो इसमें गैप्स हैं और हमारा मुल्क जो है इसकी जो मेडिसिन है पूरी दुनिया के अंदर उनकी एक्सेप्टेबिलिटी हम 60 मुल्कों में एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
हमारी इस जो करंट गवर्नमेंट है सपोर्ट भी कर रही है, उनसे रिक्वेस्ट भी है कि पिछली गवर्नमेंट ने 17 परसेंट सेल टैक्स लगा दिया। पूरी दुनिया में ऐसे नहीं होता कि आप यानी 17 परसेंट मेडिसिन के ऊपर सेल टैक्स लगाने का मतलब ये है कि आप जो पेशेंट है, यानी आप उसके ऊपर टैक्स लगाना चाह रहे हैं कि वो जितना बेचारा बीमार होगा उतने ज़्यादा वो पैसे देगा। फिर कहेंगे जी अदवियात को, मेडिसिन को महंगा कर दिया गया है। तो 17 परसेंट सेल टैक्स जब लगेगा तो हम इंटरनेशनली कंपेटिटिव नहीं रहेंगे एक्सपोर्ट करने के लिए। 17 percent is a big deal, इसको ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता।
right
और उन्होंने फिर ये कहा था कि हम आपको इसको रिफंड कर देंगे। इस वक्त तकरीबन 50 बिलियन डॉलर चार पाँच महीनों में गवर्नमेंट के पास जा चुका है, जो अभी तक पिछली गवर्नमेंट की गलत पॉलिसी की, की वजह से रिफंड नहीं हो सका। हमारी मीटिंग हुई थी शौकत तरीन साहब से भी, और शौकत तरीन साहब जो है, मैं I am sorry to से कि गवर्नमेंट की, पिछली गवर्नमेंट की कोई फाइनेंशियल एस्पेक्ट के ऊपर कोई कंसिस्टेंट सुपरवाइजरी गवर्नमेंट का जो रोल रहा है पॉलिसी वाइज, वो कंसिस्टेंट और परसिस्टेंट नहीं रहा। कभी एक मिनिस्टर आ रहे हैं, कभी दूसरे मिनिस्टर आ रहे हैं, कभी तीसरे मिनिस्टर आ रहे हैं, और I am के आईएमएफ के साथ ऐसे एग्रीमेंट कर लिए,
या फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ अनफॉर्चुनेटली यही देखा गया है लास्ट गवर्नमेंट में।
यही रहा गया, यही हुआ।
हम्म।
और इंटरनेशनली ऐसे एग्रीमेंट कर लिया आईएमएफ के साथ जो पूरी दुनिया में नहीं होता। उसको अदवियात जैसे यानी हेल्थ का सेक्टर है, एजुकेशन का सेक्टर है, पूरी दुनिया में इसको बार्गेन में नहीं लाया जाता। इन्होंने इसको भी बार्गेन में डाल के सारे टैक्सेस इनके ऊपर भी, यानी आपकी अगर एजुकेशन को कॉस्टली कर दिया जाए, आपकी मेडिकेशन।
चलिए मलिक साहब, मैं आपको यहाँ पॉज करूंगी। राइट, मैं दानिश साहब से पूछना चाहूँगी। दानिश साहब, बजट के हवाले से बात की है और इन्होंने बड़े राइट कॉर्ड प्रेस की है कि फार्मास्यूटिकल सेक्टर में कुछ ऐसे टैक्सेस लगा दिए गए जो कि अनफॉर्चुनेट है और उसको नहीं जो है पास ऑन करना चाहिए, क्योंकि एक तरफ से हम पेट्रोल के अंदर अगर सब्सिडीज़ नहीं दे सकते तो कुछ और चीज़ों में तो हम इंसेंटिव दे सकते हैं ना।
जी जी।
तो कहाँ से आप रिलीफ एक्सपेक्ट कर रहे हैं बजट के अंदर? And second thing is that क्या हम इस फॉर्म में हैं, क्या हम इस जो है वो हालत में हैं कि रिलीफ दे सकेंगे?
मैं तो समझता हूँ कि मैं I don't think so कि इस दफ़ा इस बजट में कोई रिलीफ मिलेगा आपको, क्योंकि बहुत टफ बजट आएगा। और देखिए, it's not only a one budget, हम तीन महीने चार माह देखिए मिनी बजट आता है आपके पास, आप पूरे साल में आप देखिए दो या तीन बजट आते हैं।
हम्म जी।
देखिए, मैं आपको थोड़ा सा कंटिन्यू करूंगा कि how to survive you know. Arshad साहब ने कहा कि इंडिया की जो फार्मा की एक्सपोर्ट है बाईस बिलियन डॉलर है और पाकिस्तान की 250 है।
हम्म
मैं थोड़ी सी एक और बात बता दूं कि इंडिया की जो सॉफ्टवेयर की एक्सपोर्ट है वो 145 बिलियन डॉलर है, और जबकि सऊदी की जो ऑयल की एक्सपोर्ट है 137 बिलियन है।
IT, हाँ।
Can you believe कि हम हम जो है वो दो इस इस साल जो है थ्री बिलियन को टच करेंगे।
hmm
देखिए, हम तीन चार चीज़ों पे हमें फोकस करना पड़ेगा। देखिए, हमने ट्रेड डेफिसिट कम करने के लिए बहुत अच्छी बात की अरशद ने, और मुस्तफ़ा की बात को भी मैं थोड़ा सा आगे लेके चलूंगा।
देखिए we have to increase our export हम 31 बांग्लादेश 45 को टच कर रहा है, हम 31 32 33 में खेल रहे हैं ना। We have to हमें बहुत एक्सपोर्ट हमें देखिए बहुत से तीन चीज़ों पे काम करना पड़ेगा। इंडस्ट्रियल देखिए सरकार का काम जॉब देना नहीं होता है। हमने बहुत दफ़ा फोरम पे कहा it is पॉलिसीज़ देना होता है, हमें कंड्यूसिव पॉलिसी दें, हमें स्टेबल इकोनॉमिक पॉलिसी दें जो 10 साल या 15 साल के लिए हो।
सरकार का काम पॉलिसीज़ देना होता है सर।
यहाँ पे गवर्नमेंट आती है, वो चेंज एस आर आपको पता है, ऐसे निकलते हैं, जैसे कुछ मेरे को समझ में नहीं आता कि हम कल एक गवर्नमेंट आएगी एस आर ले आएगा, हम ऐसे बैठ जाएँगे। थिंग is that कि how to अब देखें, हमारे पास, हम पाकिस्तान is basically agro
तो सर आप नहीं समझते कि पॉलिसीज़ जब बनाई जाएँ तो तमाम इकोनॉमी की बात करें तमाम स्टेक होल्डर्स को तमाम बिज़नेस कम्युनिटी को बिठाकर बनाई जाए।
देखिए, मैं आपको एक, मैं आपको बात बताता हूँ आपको, मैं आपको एक बात बताता हूँ, बांग्लादेश में हसीना वाजिद वो सुबह से लेके शाम तक ना अपने बिजनेसमैनों के साथ बैठती है वो।
हम्म।
जब तक बैठ मतलब it's not only one hour it's not two hours from सुबह से because when I when I go to exhibition ना तो पूछता हूँ उनसे, बोले हमारे प्राइम मिनिस्टर तो जितने भी स्टेक होल्डर्स है बिजनेसमैन एक्सपोर्टर्स स्पेशली एक्सपोर्टर्स उनके साथ सुबह और वहीं पे उनके उनके साथ तो चार मिनिस्टर्स होते हैं इंडस्ट्री के फाइनेंस के और कॉमर्स के, वो बैठ के वहीं then and there decision होता है कि मुझे कल ये जो है चाहिए।
होल डे हाँ। हम्म। तो आप मुझे एक्सपोर्ट पॉलिसी के बारे में बताइए ना हमारे पास कोई है?
आप आप देखें, आप हमारे, हम तो हम तो रिक्वेस्ट करते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ, आप मीटिंगें करते साहब, कभी बिजनेसमैन के जितने भी शहर हैं आपके बड़े, कराची की, आपको पता है कराची की कंट्रीब्यूशन कितनी है एक्सपोर्ट के अंदर? 52 परसेंट फिफ्टी पाकिस्तान की जो ग्लोबल एक्सपोर्ट में 50 परसेंट कराची सपोर्ट करता है एक्सपोर्ट करता है।
हम्म।
कराची की आपकी टैक्स टू जो है उसमें अंदर 65 परसेंट है। मैं कहता हूँ, देखिए बात सुने, इसने अनडॉक्यूमेंटेड की बात की 40 परसेंट डॉक्यूमेंटेड आपकी आपकी जो रेवेन्यू है वो 6.1 ट्रिलियन है।
टैक्स टू जीडीपी हम्म। हम्म।
ठीक है आपका? थ्री ट्रिलियन जो है थ्री ट्रिलियन वो आपका डेप्ट सर्विसिंग में जाता है। डेप्ट सर्विसिंग में तो रह गया 3.1 ट्रिलियन 1.2 ट्रिलियन जो है आपका बजट डिफेंस बजट है। तो आप बताइए 1.9 ट्रिलियन 2 ट्रिलियन से कैसे चलाएँगे? तो what what happened you go to the IMF अच्छा अब tax to tax to GDP क्या है?
trade deficit फिर बजट डेफिसिट हाँ।
ये इन्होंने कहा है, मुस्तफ़ा ने कहा है कि 40 परसेंट अनडॉक्यूमेंटेड है। आपके, आपको पता है टैक्स टू जीडीपी कितना साढ़े नौ, दस परसेंट है। It has to go to seventeen percent जब तक आप टैक्स टैक्स टू जीडीपी जब तक अनडॉक्यूमेंटेड को डॉक्यूमेंट नहीं करेंगे, आपकी जी, आपकी जो टैक्स का जो रेवेन्यू है ना, आपका जब तक 10 11 ट्रिलियन नहीं होगा, आप नहीं कर सकते।
हम्म। राइट
आपकी एक्सपोर्ट आपको देखें, आपको एग्रीकल्चर में एक्सपोर्ट बहुत बढ़ानी पड़ेगी।
हम्म।
पाकिस्तान के पास चार मौसम है, अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के पास दुनिया का क्या नहीं मतलब आपको बाईस तेईस करोड़ की आबादी में हाँ there lot of things we can we can work on it
Right right Mustafa साहब we are agro based country सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चर अगर प्रोडक्ट्स की बात की जाए तो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में ही आगे बढ़ा जा सकता है। हमारी डिमांड बहुत ज़्यादा है, हम डिमांड को अपनी फुलफिल कर सकते हैं। आप प्लीज़ ये बताइए कि अब क्या मेजर्स दिए जा रहे हैं और आने वाले दिनों में कौन सी पॉलिसीज़ जो हैं वो हम विटनेस करने वाले हैं? क्योंकि ऑलरेडी फाइनेंस मिनिस्टर की जानिब से जो लास्ट पास्ट गवर्नमेंट की बात कर रहे थे तो अरशद साहब ने बता दिया है कि वो तो हम हर साल कोई नया ही वो देख रहे थे। इस कोई नया सरप्राइज हमें मिलता था कि इस बार फिर फाइनेंस मिनिस्टर चेंज हो गया। अब की बार हम ये देख रहे हैं कि एक मुस्तहकम पॉलिसीज़ की तरफ जाया जा रहा है। तो आप समझते हैं कि अब जो पॉलिसीज़ आएंगी ना कि सिर्फ अगर एक्सपोर्ट की बात की जाए तो ओनली फाइव सेक्टर्स को देखा जा रहा है या फोर सेक्टर्स को देखा जा रहा है, ऐसा ना हो, सबके लिए एक ही रूल हो।
देखिए, सबसे पहले तो दानिश साहब ने बड़ा अच्छा किया क्लैरिफाई किया कि चार मौसम है, वरना तो हम तीन चार साल से सुन रहे थे बारह मौसम
हम्म।
बारह मौसम है।
है।
हम्म।
तो खैर, कहने का मकसद है कि one thing I want to say कि वन विंडो ऑपरेशन की जो खान साहब बातें करते थे that was Something which never happened actually, but that should be happened. आप अगर one window operation industry industrialist को देंगे और आप उनको फैसिलिटेट करेंगे, जैसे अरशद साहब ने भी कहा कि भाई आपकी अगर इंडस्ट्रीज़ और आपके जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो आपके एक्सपोर्टर्स हैं दानिश साहब जैसे, तो इनको अगर इतनी मुश्किलात पेश आएंगी कि वो अगर you know they can not run their industries, so obviously आपकी इकोनॉमी सस्टेन नहीं कर पाएगी।
हम्म।
सो इकोनॉमी चलती ही आपकी इंडस्ट्रीज़ के साथ है। 600% प्राइस इंक्रीज हुई थी मेडिसिन में लास्ट टर्म में गवर्नमेंट में। सो that was obviously जो मरीज है, जो पेशेंट है, could not afford, obviously we have to cut it down.
तो आप कम करेंगे sir?
हमें कहीं ना कहीं तो रिलीफ देना पड़ेगा लोगों को ना। देखें, आप आपको बैलेंस करना है, आपको इंडस्ट्री को भी सस्टेन करना है, आपको लोगों को भी रिलीफ देनी है। और ख़ासकर जो एग्रीकल्चर की बात आपने की, तो Pakistan is a like agro rich country. So हम अगर अपनी एक्सपोर्ट्स को एक्सपेंड करें और हम बिलीव करें कि जैसे ये जो शहबाज शरीफ साहब ने इम्पोर्ट्स पे बैन लगाया, that's an opportunity, that's an opportunity कि हमारे लोकल इंडस्ट्रीज इसे डेवलप हों।
hmm
जो जो प्रोडक्ट्स हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, अगर हम यहाँ पे अपॉर्चुनिटी दें उन्हीं कंपनीज को, उन्हीं इंडस्ट्रीज को, उन्हीं बिजनेस कम्युनिटी को, तो we can you know compete with our neighbours.
हम्म
और IT के सेक्टर पे जैसे दानिश साहब ने बात की, that's also an opportunity. हम we are nowhere in IT industry frankly speaking.
Yes, we have to. I know where, know where.
अगर हम IT industry को अगर हम देखें, और पोटेंशियल है हमारे यूथ में, हमारे पाकिस्तान की आवाम में, लोगों में पोटेंशियल है और कैपेबिलिटी है, बट उनको प्लेटफॉर्म मिले IT के साइड पे तो definitely it will boom.
है। Conducive atmosphere is very important. Conducive atmosphere. देखिए, मुस्तफ़ा ने बात की है एग्रो की ना, मैं तो कहता हूँ पाकिस्तान एग्रो बेस पानी का मसला हल हल करना पड़ेगा।
हम्म
अब कहता हूँ पानी पानी का मसला हल हो जाए, बहुत पोटेंशियल है।
पानी का मसला हल करना पड़ेगा। IT में भी बहुत पोटेंशियल है, कुछ IT parks होने चाहिए।
आप आप policies आप पॉलिसीज दे देना, आप
But these are all long term policies.
yup, Arshad साहब के पास चलते हैं।
policy, you have to keep policies और टारगेट दे दें, टारगेट दे दें कि भाई मुझे पांच साल में दस बिलियन चाहिए, देते हैं कि लोग
हाँ, टारगेट सेट होने चाहिए, ये बहुत ज्यादा मैटर करता है जब आपके पास एक you know time frame और
टारगेट सेट होना चाहिए।
And some things I would like to add कि कुछ चीजें जो लॉन्ग टर्म पॉलिसीज हैं, they should not change, they should sustain.
targets होते हैं तो बड़ा मजा आता है उसमें काम करने में। right
आप यूएस में देखें, कोई भी गवर्नमेंट जाती है, the long term policies remain the same, they don't
हाँ, दस साल का ten ten years.
Hmm
change. But point is they should be constructive and good for the country, not for my personal interest, not for our party's personal interest.
Right. Arshad साहब, आप सुन रहे हैं गुफ्तगू को, आप प्लीज जरा इस पे भी ऐड ऑन करें। एंड सेकंड थिंग, ये भी बताइए कि प्लीज़ जो आपने ड्रग्स की बात की है, तो हमारी ड्रग्स जो है वो इतनी ज़्यादा क्वालिटी की पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत चीपर रेट पे दिखाई देती है, तो क्यों हम न्यू मार्केट्स, क्यों हम खासकर अफ्रीकन मार्केट्स एक्सप्लोर नहीं करते जिसमें जो है वो काफ़ी मार्जिन हो सकता है?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल सवाल है।
What do you से?
मैं बिल्कुल बहुत अच्छा ये सवाल आपका। पहले तो मेरे एक दोस्त ने ये कहा है ना कि जैसे हमारा इनपुट बिजली का है, तो उसके लिए मैं इसलिए इस पॉइंट को ज़रा पहले से कहना चाह रहा हूँ, मैं भूल ना जाऊँ कि जो डैम्स का डेफिसिट चल रहा है इसको भी पॉलिटिकल उससे हट के, स्टंट से हट के, क्योंकि ये हर इंडस्ट्री की ज़रूरत है और इस वक्त जो कास्ट ऑफ इनपुट्स ऑफ ये यूटिलिटीज़ है, गैस है या हमारे इलेक्ट्रिसिटी है, वो इतनी बढ़ती जा रही है कि जब हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं, वो फार्मास्यूटिकल हो, वो टेक्सटाइल हो, वो लेदर हो, वो स्पोर्ट्स हो, वो वो गारमेंट्स हो, what ever it is, उसमें जो हमारी अगर पावर जनरेशन या इलेक्ट्रिसिटी का गैप इतना बड़ा चल रहा है कि हम हमारी कमर्शियल जो उसको इंडस्ट्री यूटिलाइजेशन को पूरे नहीं कर पा रहा, तो जो इंटरनेशनल आर्डर्स हैं उनको कैसे हम कोप अप करेंगे, इंटरनेशनल मार्केट में हम कैसे कम्पीट करेंगे। तो ये इस बात को सारे जो हमारे इस वक्त की गवर्नमेंट है, इनको जो पिछले डिसीजन जितने गलत हो गए इनको छोड़ दें, इन्होंने जो पिछला ज़ाया कर दिया कर दिया, तो ये वहाँ से शुरू कर दें जहाँ से इन्होंने छोड़ा था और अल्लाह ने दोबारा से मौका दे दिया। और मैं समझता हूँ कि जिस वक्त हालत में पाकिस्तान चला गया था, अल्लाह ने दोबारा से इनको दे दिया है और ये अच्छी तरह संभाल भी रहे हैं। तो दूसरी बात आ गई कि मेडिसिन की प्राइसेस की और क्वालिटी की, तो मैं मैं आपको बताऊं कि हम चाहते हैं अभी भी रीजन में पाकिस्तान में जो मेडिसिन जिस प्राइसेस पे हम पाकिस्तानी अवाम को दे रहे हैं, बांग्लादेश में, इंडिया में, श्रीलंका में, बाकी इन सारे ममालिक में इस प्राइस पे अवेलेबल ये क्वालिटी नहीं है और हम इंटरनेशनल क्वालिटी दे रहे हैं और हम क्वालिटी में फॉलो करते हैं F D A U S guidelines. हम इस पर ज़ीरो भी ज़ीरो कॉम्प्रोमाइज़ करके चल रहे हैं और इसमें हमारी drug regulatory authority of Pakistan जो है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एन का बहुत बड़ा रोल है। और वो जो सत्तर सालों का हमारा ये सफ़र है मैम, ये भी मैं आपको गुड न्यूज़ के तौर पे बता दूं कि पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री जो है पाकिस्तान में मेडिसिन की 98 परसेंट जो है वो ज़रूरत को पूरा कर रही है। और हमारी इस वक्त गवर्नमेंट से, पॉलिसी मेकर से ये रिक्वेस्ट है कि इसको अब किसी इस तरह के इकदाम से पूरी इंडस्ट्री को इस डेंजर जोन में ना धकेल दिया जाए कि जहां पे ये सत्तर साल का सफ़र करके और ये इस पॉइंट पे, इस मंजिल पे पहुंची है कि हम पूरे दुनिया में जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं ये किस तरह ख़राब हुए कि वो सारे के सारे हंड्रेड परसेंट इम्पोर्ट पे चले गए और हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं इन अफ्रीकन कंट्रीज़ को भी और पाकिस्तान की आवाम को भी सस्ती अद्वियात दे रहे हैं। और एक्सपोर्ट जो है अफ्रीकन कंट्रीज़ में इस वक्त हमारी अल्हम्दुलिल्लाह जो है तकरीबन को 20 परसेंट पर एनम ग्रोथ जो है हमारी चल रही है। और इसमें मेरे जो फॉरेन ऑफिस हैं इन ममालिक में, इनके जो कमर्शियल अटैचीज़ हैं, जो एग्जीबिशंस हैं, मेरी रिक्वेस्ट है कि वो उसको पहले से ज़्यादा, पहले भी बहुत कर रहे हैं, जो मिनिस्ट्री कॉमर्स है इसका बहुत बड़ा रोल है। खुसूसन जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वो टेक्सटाइल की तरह नहीं है कि हम आज ही ऑर्डर आएगा और आज ही हम एक्सपोर्ट शुरू कर देंगे। हमारे यूनिट्स जो हैं, हमारे प्लांट्स जो हैं, जिस मुल्क में जानी होती है मेडिसिन, वहाँ की जो अथॉरिटी है जो उसको रेगुलेट कर रही होती है ड्रग को, वो आके उनका पैनल इंस्पेक्ट करता है। It takes one or two years to get product registered in that concerned country.
Okay
पर उसके बाद
यस
या
ये मेड इन पाकिस्तान के नाम से जाती है। तो ये नहीं है कि वो चावल यहाँ से खरीदेगा, दुबई में मेड इन इंडिया लिखेगा तो कोई एक्सपोर्ट कर देगा, नहीं लाइक that.
हम्म राइट
हमारी जो फार्मा की एक्सपोर्ट है वो मेड इन पाकिस्तान के नाम से होती है। तो मेरी यही है रिक्वेस्ट कि इसको जो इस वक्त जितने टैक्सेस इंपोर्ट के ऊपर लगा के इस इंडस्ट्री को जो ख़तरनाक जोन में दाखिल कर दिया गया है, इससे इमीडिएट अटेंशन की ज़रूरत है। और इस वक्त अद्वियात जो है, मैं गवर्नमेंट को ये बताना चाहूँगा कि शार्ट हो रही है, जैसे कुछ लोगों को पता भी चला होगा कि पैनाडॉल या दूसरी इस तरह की अद्वियात शार्ट हुई हैं। तो बाकी भी जो कास्ट से उसके डॉलर रेट की वजह से या इंटरनेशनल इन्फ्लेशन के इफेक्ट की वजह से, चूँकि हमारी पाकिस्तान में मेडिसिन जो है उनकी प्राइस कंट्रोल की जाती है, कंट्रोल के बगैर जो है वो हम नहीं दे सकते।
हम्म
तो इसकी प्राइस जो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान डिसाइड करती है। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इसकी जो कम अज़ कम टैक्सेस को हटा दिया जाए, जो अभी पिछली गवर्नमेंट ने ज़ालमाना इकदाम करके वो अनअटेंडेंट और अनफोकस्ड, उन्हें पता ही नहीं काम कर क्या रहे हैं, और इस तरह के एग्रीमेंट्स कर लिए हैं कि जो अच्छी खासी खुशहाल इंडस्ट्री पाकिस्तान को परवान चढ़ा रही है, पाकिस्तान की मेडिसिन को अवेलेबल कर रही है पेशेंट के लिए, और दुनिया में जितने जितने नए मालिकूल आ रहे हैं वो जो मैम एक मैं बताऊं कि जो मालिकूल फ़र्ज़ करें शुगर पेशेंट के लिए नई मेडिसिन जो है, अगर अमेरिका में वो पचास हज़ार रुपीज़ की एक पैकेट है, एक पैक है, तो हम पाकिस्तान में सिर्फ एक हज़ार का वो दे रहे हैं और सेम क्वालिटी दे रहे हैं।
राइट हम्म जी जी हम्म
तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इस इंडस्ट्री को भी, और being Pakistani, being an industrialist, मैं ये कहूँगा कि जितनी इंडस्ट्रीज हैं पाकिस्तान की उन सबको सपोर्ट किया जाए। इंडस्ट्री को सपोर्ट करके ही हम पाकिस्तान को ऊपर ला सकते हैं, ट्रेड Deficit को भी कम कर सकते हैं, और जो हमारे चैलेंजेस हैं, हम इस वक्त जो बहुत बड़े चैलेंज पाकिस्तान की इकानमी को दरपेश हैं, हम उनसे निकल सकते हैं अगर हम इंडस्ट्रियलिस्ट को बिठा के, बिजनेसमैन को बिठा के उनके साथ सारी मुशावरत करके अपनी पॉलिसीज बताएं।
exactly. Right sir point taken. मैं दानिश साहब से पूछती हूँ। दानिश साहब, अरशद साहब बहुत तरीके से उन्होंने जो है वो बताया फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ये तो सिर्फ एक सेक्टर है जिसके बारे में इन्होंने बताया, तो और मज़ीद कितने ही सेक्टर्स हैं अगर उनकी बात करी जाए तो,
नहीं देखिए बात सुने, पाकिस्तान में तो ऑलरेडी हम कहते हैं ना पांच सेक्टर्स है ना, जैसे टेक्सटाइल हो गया, लेदर हो गया, कारपेट हो गया, सर्जिकल हो गया और स्पोर्ट्स हो गया।
और उसके बाद बाकी सारे निगलेक्टेड वन।
नहीं अब देखिए, अब वो नहीं है, that is no more that. आपको पता है आपकी जो आपकी जो फ्रूट्स और उसके आपके जो फूड प्रोडक्ट की एक्सपोर्ट है वो फाइव बिलियन डॉलर्स है।
हम्म।
आपका ढाई से तीन बिलियन तो आपका राइस की एक्सपोर्ट हो गई है, जो एक, आज से आठ दस साल पहले पाँच सौ मिलियन या वन बिलियन थी।
जी।
तो आपके पास स्कोप बहुत ज़्यादा है ना।
हम्म।
आप देखें आपके पास साढ़े सात सौ किलोमीटर का आपके पास एक वो है समंदर का वो है, कहाँ आपकी सी, सी फूड की एक्सपोर्ट कहाँ है आपकी, ना होने के बराबर है। देखिए अरशद साहब कह रहे हैं कि इंडिया की ट्वेंटी टू बिलियन है, क्यों नहीं सेट करते गवर्नमेंट के साथ, क्यों नहीं बैठ जाती है? पाकिस्तान के दुनिया के बेस्ट आपको पता फार्मा बनाते हैं, हमारे पास फ्रेंचाइजीज भी हैं।
हम्म।
Why why can not we export four to five billion? इनको टारगेट भाई देखे ना, तो the prime minister and the team has to sit with this people ना।
नहीं तो वो बता रहे हैं कि पास्ट गवर्नमेंट ने उनके ऊपर ड्यूटी इंपोज कर दी है।
हम तो ये तो कहते हैं कि देखिए बात सुने, जब तक प्राइम मिनिस्टर साहब जो है बिजनेसमैन के साथ नहीं बैठेंगे, उनकी नहीं सुनेंगे। अब हम प्राइम मिनिस्टर साहब कहे कि भाई मुझे टारगेट दे दो तुम मुझे, मैं तुम लोग के साथ ये करने को तैयार हूँ, गिव मी द टारगेट. आपको पांच साल का दस साल का टारगेट देते हैं, पांच कहते हैं कि भाई देखिए आप, आपकी IT export दस बिलियन हो सकती है, अनलेस एंड अनटिल हमारी एक्सपोर्ट ना बढ़े और हमारे टैक्स टू जीडीपी नहीं बढ़ेगी, हम ये कर्जे लेते रहेंगे, हम बढ़ता रहेगा, हमारा कर्जा बढ़ता रहेगा।
हम्म।
हमारे देखिए ten to twenty, ten trillion to twelve trillion आपका टैक्स टू जीडीपी होना चाहिए, आपका पचास पचपन बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट होना चाहिए, आपकी इंपोर्ट कम होनी चाहिए, ठीक है, जब जाके सर्वाइवल है, अदरवाइज इम्पॉसिबल है।
हम्म। तभी हम फ्लरिश कर सकते हैं।
Government has to set targets, simple as that, simple as that.
hmm.
देखिए हम आपको ये पॉलिसीज दे रहे हैं, ये दस साल की पॉलिसीज हैं।
सर टारगेट सेट करने हैं मुस्तफ़ा साहब, लेकिन टाइम बहुत कम है, एक साल सवा साल की गवर्नमेंट है, कोलिशन पार्टनर्स हैं सारे के सारे। ये भी देखा जाएगा कि कोई डिसीजन जो है वो इंडिविजुअल नहीं ले सकता, बल्कि सबको मिलकर डिसीजन लेने हैं। क्या समझ रहे हैं आप, ये टारगेट्स, ये तमाम सब्सिडीज या ये तमाम रिलीफ दे पाएंगे?
देखिए नताशा, ये हम एक साल के लिए कोई अपना परफॉर्मेंस देने नहीं आए हैं। We are looking for long term goals और हम इसलिए नहीं आए कि हम एक साल में कोई ऐसे डिसीजन, अगर हमें ऐसे पॉपुलर डिसीजन लेने होते तो हम शायद ये पेट्रोल की कीमतों पे इजाफा ना करते और हम सब्सिडी मजीद दे के लोगों को आंखों में धूल झोंकते, लेकिन हमने नहीं किया। We are doing this for the sake of the country, for the benefit of the country. So हम जो भी डिसीजंस लेंगे वो अपनी ज़ात के लिए, अपनी गवर्नमेंट के लिए या नेक्स्ट टेन्योर के लिए नहीं ले रहे। हम जो भी डिसीजंस लेंगे वो लॉन्ग टर्म लेंगे ताकि पाकिस्तान अपनी मईशत को खुद उसका बोझ उठा सके।
हम्म। राइट, चलें जी, लॉन्ग टर्म डिसीजंस लेने होंगे तभी पाकिस्तान अपनी मईशत का, अपनी इकोनॉमी का बोझ उठा सकेगा। अरशद साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया हमें इस्लामाबाद से। मुस्तफ़ा साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, और दानिश साहब आपने हमें ज्वाइन किया। ओवरऑल आज के दिन हमने डिस्कशन के थ्रू ये पॉइंट आउट करने की कोशिश की है कि सोल्यूशंस तो मौजूद हैं, कुछ फैसले होते हैं ऑब्वियसली गलत हो जाते हैं पास्ट गवर्नमेंट की जानिब से, या फिर हम अभी की बात करें तो ब्लेम गेम नहीं करना है, बल्कि अब जो कि एक गवर्नमेंट मौजूद है उसको डिलीवर करना है। डिलीवर करने के लिए थोड़ा टाइम रिक्वायर्ड है, तो पेशेंस ज़रूर रखें और तआवुन की जो है वो अपील ऑल्सो हम कह सकते हैं कि ये भी ज़रूरी है, क्योंकि माशरे में फिल्थ क्रिएट ना किया जाए कि डेली बेसिस पे हाँ इकोनॉमी नहीं संभल रही या इकोनॉमी को ये हो गया, ज़रा थोड़ा सा पेशेंस रखा जाए, नताइज खुद सामने आएंगे। That's all. इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।